Hello Friends, आप लोगों के बीच लेकर आए हैं बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट चिकन सिकंदरी टिक्का कबाब, बहुत ही टेस्टी होगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी फ्रेंड। नमस्कार दोस्तों, तो चलिए सबसे पहले हमको इसके लिए क्या क्या चाहिए, बोनलेस चिकन, साथ में चाहिए chilli paste, green chilli paste, उसका बाद चाहिए दही स्टेन किया हुआ, उसका बाद चाहिए आपको जिंजर गार्लिक पेस्ट, उसका बाद आपको चाहिए गोटा ड्राई मसाला जैसे कि लौंग, गो, गोटा धनिया, दालचीनी, साथ में चाहिए आपको वाइट पेपर, थोड़ा सा चाहिए आपको ड्राई चिली, बिग इलायची, साथ में आपको कबाब चीनी और जावित्री। अब इसको फ्रेंड्स आपको पाउडर्स बनाना है। कैसे? तो पहले इसको थोड़ा सा गर्म करना है। तो हमने एक नॉन स्टिक फ्राई पैन में थोड़ा सा शाही जीरा और जितना भी स्पाइसेस जो हमने गोटा दिखलाए हैं उसको स्टेप बाय स्टेप थोड़ा थोड़ा करके हम ऐड करेंगे। हाँ फ्रेंड्स, आप एक चीज़ को याद रखना है, वीडियो को बीच में स्किप नहीं करना है, अंत तक जरूर देखना है। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ आपको वीडियो अगर अच्छा लगे तो शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करना है और अच्छे हाथों से अच्छा कमेंट भी करना है, क्योंकि हम जो बनाने जा रहे हैं वो अलग-अलग टेस्ट में अलग-अलग रेसिपी डाल के बना रहे हैं और बहुत ही इंटरेस्टिंग है। आप चाहें तो इस मसाले में हल्का सा तेल या घी डाल के भी फ्राई कर सकते हो। हमने थोड़ा सा नमक डाल के फ्राई किया। फ्राई करना इतना है कि ज़्यादा जले नहीं और उसको बाद जो ठंडा जब हो जाए तब इसको अच्छा तरीके से पाउडर कर लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमने पाउडर ऑलरेडी कर लिया हूँ, क्योंकि उतना ज़्यादा वीडियो लंबा बनाऊंगा तो आप लोग भी बोर हो जाएंगे, तो थोड़ा सा शॉर्ट करना पड़ता है। अब हम क्या करेंगे, बोनलेस चिकन का पीसेस बनाएंगे। पीसेस इस शेप में बनाएंगे जो सीख में जब हम लगाएंगे तो कैसा लगना है। आप चाहें तो सीना पीस भी ले सकते हैं, चाहें तो आप लेग पीस भी ले सकते हैं। आप दोनों पीसेस ले सकते हैं, क्योंकि लेग पीस लेंगे तो थोड़ा सा अच्छा सा जोशीला होगा, अगर सीना पीस लेते हैं तो थोड़ा सा ड्राई होता है, लेकिन एक्चुअली टिक्का जब बनाए तो थोड़ा सा जोशीला, जोशीला होने से अच्छा है। तो हमने सारा पीसेस कैसे बनाए, किस साइज का बनाए, वो हमने आपको दिखलाए हैं। और इसको स्टेप बाय स्टेप अंत तक देखना है, क्योंकि यहीं पे ख़त्म नहीं हो रहा है। इसमें अब हमको मिक्स करना है थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा आपने जो पाउडर अभी आपके सामने गोटा मसाला किया हूँ वो, उसका बाद कश्मीरी चिली पाउडर थोड़ा सा ऐड कर लेना है स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा लेमन का जूस, और इसको अच्छा से मिक्स करके थोड़ा देर के लिए रख देना है। अब इसके लिए हम तैयारी करेंगे ग्रेवी। तो जैसे कि हम मिक्सिंग बॉल लिए हैं, उसमें ऐड किए हैं ginger garlic paste, green chilli paste, और इसमें ऐड कर लेंगे सरसों का तेल, है ना फ्रेंड। तो थोड़ा सा सरसों का तेल हमने इसमें ऐड कर लिया, थोड़ा सा लेमन का जूस ऐड कर लिया हूँ, और हमने जो पाउडर मिक्स किए थे, पाउडर किए थे अभी गोटा मसाला, वो ऐड किया हूँ। थोड़ा सा कस्तूरी मेथी पत्ता का पाउडर ऐड कर लिया हूँ, चीज ग्रेट किया हुआ ऐड किया हूँ। इसको अब मैं अच्छा तरीके से मिक्स कर लूँगा। मिक्स करने के फ्रेंड बाद में इसमें और क्या मिलाना है, वो भी आप देख लें। थोड़ा सा ऐड कर लेना आपको इसमें इलायची का पाउडर। इलायची का पाउडर मिलने से और भी अच्छा फ्लेवर होता है। और ये रहा सत्तू, मतलब चना का जो सत्तू होता है ना वो, आप चाहे तो बेसन को भी घी में या बटर में फ्राइड करके आप ऐड कर सकते हो। और यह रहा स्टेन किया हुआ दही। दही को आपको पानी अच्छा से निकाल लेना, एक मार्किंग क्लॉथ में डाल के। हमने सारा रेसिपी में बताते आए हुए हूँ और आप लोग इस चीज़ को ज़रूर फॉलो करें। अब ये ग्रेवी रेडी है तो हम चिकन में मिक्स कर लेंगे, है ना फ्रेंड। थोड़ा सा मिक्स करें उतना जितना आपको चाहिए। अच्छा तरीका से मिक्स करने के बाद आपको फ्रेंड क्या करना है पता है ना, क्लीन फिल्म लगाना है। क्लीन फिल्म लगाने के बाद इसको आपको फ्रिज में मिनिमम आधा घंटा या 20 मिनट के लिए रख देना है। और हम आपको जल्दी दिखलाना है, इसीलिए शॉर्ट करके हमने थोड़ा सा फटाफट वीडियो को दिखला दिया हूँ, तो आप लोग ये गलती ना करें। फ्रिज में रखने के बाद आपको एक जो है पतला सा सीख रेडी करना है, जो हमने स्क्वायर शेप में पतला सा सीख रेडी कर लिया हूँ। ये स्क्वायर है फ्रेंड्स, ये चीज़ को याद रखना है, प्लेन नहीं लेना है क्योंकि उसमें आपको टिक्का स्लिप कर जाएगा। उसका बाद आपको सीख में सबसे पहले ऑनियंस या आलू या कोई भी चीज़ आप जो लगा दे जो आपका चिकन जो है नीचे नहीं गिरे, है ना फ्रेंड्स। तो अब हमको चिकन को जो है सीख में किस तरीका से स्टॉप करना है, मतलब एक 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 करके चिकन कैसे गोपिंग करके मतलब लगाना है स्टेप बाय स्टेप। तो एक एक करके ऐसे ही आप चिकन के स्टॉप कर ले सारा। और मैं आप लोगों से एक रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आप लोगों को ये वीडियो Shiv Shankar Chef चैनल का वीडियो रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब ना करें। हम ऐसे ही आप लोगों को दिल जीतने के लिए अच्छा अच्छा रेसिपी लेके आते हैं और जहाँ जहाँ भी होटल या रेस्टोरेंट अच्छा ओपन करता हूँ तो आप लोगों को ये वो वाला वीडियो भी दिखलाने का कोशिश करते हैं, है ना फ्रेंड। तो ऐसे ही Shiv Shankar Chef चैनल पे बने रहिए। होटल जैसा टेस्ट अगर घर पे आप बनाना चाहते हैं तो इसके लिए लकड़ी का स्टिक ले ले, कोयला का जुगाड़ कर ले और आप चाहें तो स्मोकर में भी बना सकते हैं अच्छा टेस्ट में, है ना फ्रेंड। तो उम्मीद करूंगा ऐसे ही इंटरेस्टिंग रेसिपी चैनल रेसिपी देखने के लिए Shiv Shankar Chef पर बने रहिएगा। और जिस तरीका से हमने कम स्टीम में तंदूर में बेकिंग कर रहा हूँ, मतलब रोस्ट कर रहा हूँ, उसी हिसाब से आप भी कम स्टीम में रोस्ट करें, मिनिमम 10 से 15 मिनट, तब जाकर आपका चिकन अच्छा तरीका से पक जाएगा। और गेस्ट के सामने जब भी आप सर्व करें तो उसको थोड़ा सा स्मोक करें। स्मोक कैसे करेंगे, आपको थोड़ा सा घी या बटर मिक्स करके, सॉरी घी नहीं बटर मिक्स करके रिफाइंड ऑयल में डाल के उसको स्मोक करना है ढक्कन लगा के। अब हम गेस्ट के सामने कैसे सर्व करते हैं फ्रेंड, देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है देखने में। तो ऐसे ही आप लोग भी बनाइए और जब भी कोई गेस्ट आए तो इसी अच्छा खूबसूरत से सजा के खिलाइए और Shiv Shankar Chef चैनल का नाम जरूर बोलिए। तो चलिए फ्रेंड, आज के लिए थैंक यू, फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ।